हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई आज से छः महीने पहले कंट्रोवर्सी हुई थी और मेरे को लगता है शायद यूट्यूब की सबसे गंदी कंट्रोवर्सी वही होगी जहाँ पे एक दूसरे की इज्जत को बहुत ज़्यादा उछाला गया था। मैं बात कर रही हूँ सरोज, सुनीता, सपना, मतलब ये पूरी मलिक फैमिली की। लेकिन वहाँ पे जो है इनके जो सबसे छोटे भाई हैं वो इस कंट्रोवर्सी में ऐड नहीं हुए। उस टाइम जो है सब लोग इतना ज़्यादा परेशान हो गए थे यूट्यूब पे, क्योंकि यूट्यूब आदमी क्यों खोलता है, थोड़ी बहुत भाई एंटरटेन के लिए खोलता है, हंसी मजाक के लिए खोलता है। ये नहीं कि घर के सारे रोने धोने जो हैं यहीं पे पड़े हों। ठीक है, एक इंसान ठीक है अपना दुख बता दिया हो गया, लेकिन एक इंसान होता है गंदी गंदी गालियाँ निकालना, एक दूसरे के कैरेक्टर पे उंगली उठाना, तो ये सब चीज़ के लिए यूट्यूब थोड़ी बना है। लेकिन अभी लोगों ने यही काम कर दिया है। अभी आपको पता है कि सरोज का जो है एक व्लॉग आया था जहाँ पे कालू भाई जो उनको लेने गए थे, उसके बाद आके फिर उन्होंने बताया कि वो नहीं आई और अब इसकी माँ ने भी मुझे बहुत एंड वेंड बोला है, बहुत गलत बोला है। तो इसी चीज़ पे सरोज ने क्लैरिफिकेशन दिया। क्यों? क्योंकि लोगों ने उनको भर भर के बहुत हेट कमेंट करे थे, इसलिए उन्होंने लोगों का जवाब देने के लिए एक वीडियो बनाई थी, जहां वीडियो में लोगों के सवालों के जवाब दिए। सारे लोग जो है उन्हें यही बोल रहे थे तुम क्यों नहीं गई, तुम्हारे अंदर ही गलती है, वो लेने आया ये। तो तब सरोज ने बोला कि भाई तुम लोग गारंटी लेते हो क्या मैं वहां पर चली जाऊं और अगर मेरे साथ दोबारा से वो चीज़ें हो जाएं जो पहले होती थी। तब उन्होंने फिर दोबारा से फैमिली का नाम लिया कि लोग बोलते हैं कि हमने इतने पैसे दिए, बहनें जो हैं कट्टे भर भर के दे जाती थी, मतलब अपनी बड़ी नंद की वो बात कर रही थी वो, इसलिए क्योंकि लोग उनको कमेंट कर रहे हैं इस तरीके के, तुम्हारा पति तो भूखा मर रहा है, पड़ोस वाले जो हैं पड़ोसी खाना दे के जाते हैं, तुम तो यहाँ बहुत आराम से रहती हो। तब सरोज ने ये वाली बातें करना चालू करी कि सब लोग बोलते हैं हमने इतने पैसे दिए, इतने दिए, तो भाई हम आज तक उभरे क्यों नहीं, हम वहीं के वहीं क्यों हैं, पूरा परिवार ठीक है तो मैं इतनी गरीब क्यों हूँ, मेरे बच्चों को खाया हुआ क्यों नहीं लगता। अब सिर्फ इतनी सी बात हुई थी, उसके ऊपर जो है इनकी बड़ी नंद का व्लॉग आ जाता है, जो कि पहले उन्होंने व्लॉग डाला, उसके बाद लोगों ने बहुत सारे हेट कमेंट करे, उन्होंने डिलीट कर दिया, लेकिन फिर दोबारा से उन्होंने व्लॉग डाल दिया। अच्छा, बहुत सारे लोग वो व्लॉग देख चुके थे, जाके सरोज को कमेंट करके आए उनके कमेंट सेक्शन में कि आपके लिए जो है ऐसे ऐसे वीडियो बनाई जा रही हैं। तो सरोज ने उनको बाकायदा जो है कमेंट में जवाब दिया कि उन लोगों की हिम्मत नहीं है मेरे सामने आके बोलने की, क्योंकि मुझे उनकी सारी सच्चाई पता है। और ये अपनी गलती छुपाने के लिए किसी को भी बदनाम कर सकते हैं, ये इनके घर की जो है प्रथा रही है। तो ये चीज़ें जो हैं हाँ सुनीता के व्लॉग में देखने को मिली। उन्होंने जो है व्लॉग पहले बनाया, फिर डिलीट कर दिया, फिर पता नहीं फिर क्या मन में आया। हो सकता है कि सरोज के कमेंट देख लिए होंगे उन्होंने कि सरोज ऐसे ऐसे बोल रही कि अंदर इनके अंदर हिम्मत नहीं है इस तरीके के मेरे सामने बोलने की, तो उन्होंने फिर दोबारा से व्लॉग को जो है पब्लिक कर दिया। अच्छा, उस व्लॉग में क्या था कि एक तो होता है कि इंसान कहता है कि भाई तुम ऐसे मत बोलो, लेकिन नहीं, यहाँ पे ऐसे लग रहा था कि इनके पीछे से जो हस्बैंड है ना वो इनसे व्लॉग बनवा रहे थे, उसमें पूरी अच्छे से आवाज़ आ रही है कि तू बोल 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 बोल, और वो हंस हंस के जो है व्लॉग बनवा बना रही थी। व्लॉग बनाने के साथ साथ बीच में बोल भी रही थी कि तू मने मरवा वगा के, मतलब उनको डर भी था कहीं ना कहीं कि भाई मैं इतना गंदा गंदा बोल रही हूँ, उसको गालियाँ तक गई, आर वाली गालियाँ, तू तो बेशरम है, आर है, तू तो ऐसी है वैसी है, मतलब बहुत गंदी, जिसको कहते हैं कि यूट्यूब पे शायद ये चीज़ें होनी नहीं चाहिए। और यूट्यूब की कुछ कम्युनिटी गाइडलाइंस भी होती है जिसके चलते ये चीज़ें यूट्यूब अपने आप भी डिलीट कर देता है। इसके साथ उन्होंने जो है सरोज के कैरेक्टर पे बात करी। वो इंसान जो इनके घर आता था, जो इनकी हेल्प करता था नन्ना नाम से, जिसका नाम जो है कालू ने भी अपने ब्लॉग में एक दिन लिया था कि वो नन्ना कहाँ चला गया, अब क्यों नहीं आता, सबसे गंदा इंसान तो वही निकला हमारे घर में, ये है वो है। कालू ने बहुत ज़्यादा उनका नाम लिया था अपने ब्लॉग में। लेकिन सेम सुनीता ने भी वही काम किया, लेकिन सरोज के कैरेक्टर के ऊपर बात किया कि भाई वो यहीं उसकी चाय पानी होती थी, क्यों नहीं जाता था यहाँ से उठ के, सब पता है, तू क्या समझती है हमें नहीं पता, अब हमारा मुंह मत खुलवाइयो और हम तुझे सब कुछ ये बता देंगे। और पहले मैं भाई की वजह से चुप हो गई थी, तो क्योंकि सोशल मीडिया पे जो है इज्जत है, तो भाई अब इज्जत कहाँ गई, अब धड़ाधड़ इतनी गंदी गंदी गालियाँ निकाल रहे हो, कैरेक्टर के ऊपर बोल रहे हो, अब छोटे भाई की इज्जत नहीं दिख रही। पहले इज्जत दिख रही थी कि मैं चुप हो गई थी वरना मैं तब भी कुछ कर देती, तो अभी भी, भी तो सामने वाला इंसान चुप नहीं बैठेगा। इंसान जो है अपनी इज्जत के बारे में नहीं सुन सकता, इनको अच्छे से पता है, लेकिन वो कहते हैं कि दूसरे इंसान को उकसाना, उकसाओ उनको ताकि वो बोले। और इनको पता है कि सरोज चुप नहीं रहती, सरोज हमेशा से तुम एक बोलोगे वो चार बोलेगी। तो सरोज का भी ज़रूर व्लॉग आएगा क्योंकि सरोज चुप नहीं रहती है। अब यहाँ पे पहल किसने करी है ये सब देख सकते हैं कि कंट्रोवर्सी कौन करना चाहता है, क्योंकि कंट्रोवर्सी क्यों करना चाहते हैं, व्यूज़ चाहिए। आजकल जो है बहुत सारे ब्लॉगर का यही काम रह गया है कि व्यूज़ नहीं आ रहे तो कंट्रोवर्सी कर लो अपने घर के बंदों को, उनको थोड़ा सा पोक कर दो और उसके बाद वो अपने आप ही जो है छिड़ जाएंगे और फिर वो व्लॉग बनाएंगे तो आपको मौका ही मौका है। डेली आप व्लॉग बना सकते हो, फिर उनके बारे में बोल सकते हो और व्यूज़ ही व्यूज़ आएंगे। चीज़ तो ये कि उनके हस्बैंड उनसे ज़बरदस्ती व्लॉग बनवा रहे हैं, मतलब वो बनाना नहीं चाहती लेकिन वो बोल रहे हैं, बोल तू, पीछे से थोड़ा सा मिनट का और रह गया, ये बस एक मिनट रह गई, बोल तू बोल, मतलब उनको उकसा रहे हैं कि तू बोल। और जब किसी को कुछ सुनने को मिलेगा वो कौन होगी, वो सुनीता होगी, उनके हस्बैंड नहीं, वो सुनीता सामने रोएगी कौन, सुनीता। तो सुनीता को भी थोड़ा सा सोचना चाहिए कि भाई उसका किस तरीके से मिसयूज़ किया जा रहा है। गालियाँ पड़ती हैं तो सुनीता को पड़ती हैं, कैरेक्टर पे कोई बात आती है तो सुनीता के ऊपर बात आती है। तो सुनीता को थोड़ा सा सोच समझ के जो है सोशल मीडिया पे व्लॉग बनाने चाहिए या किसी के बारे में बोलना चाहिए। ने पहले जब सुनीता के लिए बोला था गलत तो सब लोगों ने सरोज को गलत बोला था कि सरोज गलत है, यहाँ पे सरोज ने गलत किया है, ये पाँच सौ पाँच सौ वाली बातें करके कि तेरे मुंह पे कुकर क्यों मारा था उसने, पड़ोसन ने ऐसे क्यों करा था, तो सब लोगों ने सरोज को गलत ठहराया था। लेकिन आज जो है यहाँ सुनीता गलत है क्योंकि सुनीता ने जो है उसके करेक्टर पे दोबारा वार किया है। बार बार अपनी बेटी के लिए बोलना, अब दो दिन पहले भी ये अपनी बेटी के लिए बहुत ज़्यादा रो रही थी कि मेरी बेटी पाली पोसी, ठीक है, शादी कर दी, आज वो मुँह से बात नहीं करती। लेकिन अगर अब बेटी बात नहीं कर रही उसका भी सारा इल्ज़ाम जो है सरोज के ऊपर है कि सरोज ने मेरी बेटी को मुझसे दूर किया है। तो देखिए यहाँ पे कोई किसी को दूर नहीं करता, सबका अपना अपना दिमाग होता है, सबकी अपनी सोच होती है, क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है, उसी हिसाब से इंसान जो है रिश्ते रखता है। तो कुछ गलती आप में भी होगी तो कुछ गलती आपकी बेटी में भी होगी, तभी जो है ये माँ बेटी दूर है। ऐसा नहीं है कोई तीसरे इंसान की वजह से कभी कुछ नहीं होता।
जब तक दो इंसानों के बीच में फूट नहीं पड़ती। सरोज जो है परेशान क्यों है? सिर्फ अपने हस्बैंड के पीने से परेशान है कि वो मारता था, इस वजह से वो घर छोड़ के आई है। तो सुनीता दीदी को तो ये चीज़ मतलब अच्छे से समझनी चाहिए थी, क्योंकि उनके साथ भी तो ये चीज़ हुई है। ऐसा नहीं है कि उनके साथ उनके ऊपर ये नहीं बीती, तभी तो वो अपना हस्बैंड छोड़ के आई हैं। सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे आ चुके हैं, इन्होंने खुद बताया किस तरीके से मेरे हस्बैंड मुझे मारते थे तब मैं उनके छोड़ के आई हूँ। अदरवाइज़ लोग मेरे करेक्टर के ऊपर सवाल उठाते थे कि भाग गई है, ऐसे कर गई है। तो मुझे लगता था कि शायद ये तो समझेंगे उसका दुख दर्द, क्योंकि जिस औरत पे खुद पे बीतती है ना तो वो समझती है दूसरे का कि हाँ मेरे ऊपर भी तो ये चीज़ बीती थी, आज देखो मेरे घर में मेरी भाभी के ऊपर भी बीत रही है और गलत मेरा भाई है। तो यहाँ पे भाई का पक्ष ना लेके भाभी का पक्ष लेना चाहिए कि नहीं, गलती जो है मेरे भाई की। लालू ने देखिए अपने व्लॉग में ये झूठ बोला था कि मेरी सास ने तो किसी ने मेरे को रोका तक नहीं, मैं रात को ही वहाँ से आ गया। तो उनके व्लॉग में वो साफ चीज़ें थी जहाँ उनकी सास उनको रोक रही थी, बोल रही थी कि तू बेटा रुक जा यहाँ पे और रोटी वोटी खा के जाइए, हम तो कहते नहीं जाने की, लेकिन वो खुद ही आ गए। मतलब आधे घंटे में ही गए। सरोज का कहना है कि वो आधे घंटे में ही गए, आधे घंटे में ही अपने फैसले वैसले सब कुछ करके वहाँ से वापस आ गए और काफ़ी कुछ बोल के भी आए, जो कि अभी तक सरोज ने जो है सोशल मीडिया पे वो बातें नहीं बताई हैं कि उनके बीच में वहाँ क्या बातें हुई थी। यूट्यूब जो है दोबारा से एक मैदान बन चुका है युद्ध का। यहाँ पे जो है महासंग्राम अब लग रहा है कि स्टार्ट हो जाएगा, जो कि पहले बहुत मुश्किल से बंद हुआ था। बहुत सारे रिएक्शन चैनल्स ने जाके बहुत कुछ बोला था कि यार बंद कर दो, ये चीज़ें नहीं अच्छी लग रही, करेक्टर वाइज आ जाते हो, ऊपर से हंस हंस के वीडियो बना रहे हो, मतलब क्या चाहते हो, सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ के लिए, सिर्फ व्यूज़ के लिए इतना कुछ करना है। गाइज आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के ऊपर कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।